मामला सामने आया। यहाँ पर राजस्व विभाग केवलारी में आरबीसी छह चार के तहत प्राकृतिक आपदाओं के शिकार हुए लोगों और मृतकों के परिजनों को दी जाने वाली राहत राशि में घपला किया गया है। जांच में दो सौ उन्यासी जिंदा लोगों को मुर्दा बताकर 11 करोड़ 16 लाख रुपए के घोटाले को अंजाम दिया गया। घोटाले का पर्दाफाश होने के बाद सिवनी के केवलारी तहसीलदार हरीश लालवानी ने विवेचना शुरू करने के निर्देश दिए हैं। वहीं विधायक राकेश पाल ने भी पुलिस और सरकार से निष्पक्ष जांच की मांग की है। वहीं मुख्यमंत्री से मिलकर हाई लेवल की जांच करने की बात कह रहे हैं। बता दें आपको कि केवलारी तहसीलदार के निर्देश पर पुलिस थाना केवलारी में सहायक ग्रेड तीन कर्मचारी सचिन दाहियात के खिलाफ केस दर्ज किया गया है और इन्वेस्टिगेशन शुरू कर ली गई है। फिलहाल आरोपी फरार बताया जा रहा है।
मेरे को ये जानकारी अभी मिली है और उसमें कहना क्या है, वो दोषी है, उसको सज़ा मिलना चाहिए, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि अकेला वो शामिल नहीं है। इसका इन्वेस्टिगेशन अच्छे से होना चाहिए, इसमें और भी लोग शामिल हैं, क्योंकि एक अकेला व्यक्ति करोड़ों रुपए का घोटाला और पैसों का इधर उधर जो है लेन देन जो है एक अकेला नहीं कर सकता। इसके साथ कोई ना कोई जो है एक ग्रुप है और जो कि इन्वेस्टिगेशन में सामने आना चाहिए।
चलिए इसी बीच धार से बड़ी खबर आपको दिखा रहे हैं।